देवभूमि उत्तराखंड में हर तरफ अब क्राइम होता नजर आ रहा है। खासकर महिलाओं के लिए तो यह शांत दिखने वाले प्रदेश में हर जगह कई हैवान पैदा हो गई हैं। इन मामलों को देखकर लोगों के अंदर आक्रोश भर गया है। हल्द्वानी शहर तो मानो अपराधियों का घर बन गया। एक ऐसा वीडियो वायरल हो रहा है जिसने महिलाओं के अंदर डर पैदा कर दिया है। वीडियो में दो युवतियां स्कूटी से हाईवे पर जाती दिखती हैं। इस बीच उनके साथ कुछ ऐसा हुआ कि वो जिंदगी भर नहीं भूल पाएंगी। दरअसल दोनों लड़कियां थिएटर से फिल्म देखकर शाम को अपने घर लौट रही थी। दो युवतियों को दो कार सवार युवकों ने रास्ते में घेर लिया और छेड़खानी की। इन चार युवकों की पहचान रामपुर रोड कालीपुर निवासी नरेंद्र बिष्ट, रोहित तिवारी और बरेली रोड धानमिल निवासी पंकज रावत, तीन पानी बाईपास निवासी अमन और एक जो कि नाबालिग है। इन पांचों ने दो कारों में सवार होकर स्कूटी के आगे पीछे करना शुरू कर दिया। स्कूटी सवार लड़कियां इससे बेहद घबरा गईं। दोनों कारों में सवार युवक खिड़कियों से बाहर निकलकर लड़कियों को गलत इशारे करने लगे। वो युवतियों पर गलत कमेंट्स कर रहे थे। युवक नशे में धुत थे। जो वीडियो इंटरनेट पर वायरल हो रहा है, इसमें साफ नजर आ रहा है कि एक काले रंग की स्कॉर्पियो कार आगे जाती हुई दिखाई देती है, जो साफ समझ आता है कि पीछे वाली गाड़ी का रास्ता रोक रही है। इस बीच पीछे से एक सेडान आती है जिसमें मनचले बैठे हैं। गाड़ी आगे जाकर स्किड करती है, जिसमें एक मनचला सड़क पर गिरते गिरते भी बचता है। इस दौरान वो खूब हुड़दंग करता है। और हैरानी की बात तो ये है, जब ये पूरा घटनाक्रम हो रहा होता है तो सड़क पर एक भी पुलिसकर्मी नहीं दिखाई देता है। जिन लड़कियों के साथ ये घटना घटी है उसमें से एक लड़की ने ट्विटर पर ये वीडियो शेयर किया है। महिला ने लिखा है कि आज रात मैं अपनी महिला मित्र के साथ फिल्म देखकर वापस घर लौट रही थी, तभी अचानक से दो गाड़ियों ने हमारा रास्ता रोकने की कोशिश की। ये घटना हल्द्वानी के सेक्रेड हार्ट स्कूल के पास स्थित मुखानी रोड पर हुई है। वो 25 मिनट हमारे लिए बेहद डरावने थे। लड़की का कहना है कि क्या हल्द्वानी में ऐसी शांति और सुरक्षा व्यवस्था होती है? शहर में मनचले क्यों बढ़ गए? क्या यही हल्द्वानी में महिलाओं के लिए सुरक्षा व्यवस्था है? उन्होंने पुलिस से इस मामले में एक्शन लेने की अपील की और पोस्ट वायरल होते ही पुलिस हरकत में आ गई और पुलिस ने कार सवारों की तलाश की और बकायदा आरोपितों को गिरफ्तार कर लिया गया है। अब एसएसपी प्रहलाद नारायण मीणा का ये भी कहना है कि हल्द्वानी पुलिस युवतियों से छेड़छाड़ करने वाले इन आरोपित कार सवारों को शहर भर में जुलूस निकालकर घुमाएगी। हल्द्वानी के इतिहास में ऐसा पहली बार होगा। पुलिस आरोपितों को सबक सिखाने के लिए ये कदम उठा रही है। कोतवाली से आरोपितों को लेकर बाजार में घुमाया जाएगा, जिससे ऐसे लोगों को सबक मिल सके और कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
एक हल्द्वानी शहर का वीडियो वायरल हुआ है, जिसमें कार में सवार कुछ युवकों द्वारा कुछ लड़कियों को परेशान करने का मामला संज्ञान में आया। इसे पता करने पर ये चीज़ निकल के आई कि कल इन युवतियों द्वारा कोई भी सूचना 112 पर नहीं दी गई थी, लेकिन आज वीडियो वायरल होने के बाद में इनसे एफआईआर लेकर तत्काल एफआईआर पंजीकृत कर दी गई है। दोनों वाहनों में सवार जो लड़के थे उनको पुलिस ने पकड़ लिया है तथा दोनों वाहन भी जब्त कर लिए गए हैं। इसमें नैनीताल पुलिस ऐसे उड़दंगियों को साफ संदेश देना चाहती है कि इस तरीके से महिलाओं को परेशान करने वाले या शहर में इस तरीके का माहौल पैदा करने वाले और ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करने वाले लोगों के खिलाफ पुलिस सख्त से सख्त कार्रवाई करेगी और ऐसे लोगों के खिलाफ उचित धाराओं में मुकदमा पंजीकृत कर इनको जेल भी भेजेगी।
लेकिन अब चाहे पुलिस जो भी कहे, लेकिन पिछले कुछ दिनों से हल्द्वानी शहर में घटनाएं लगातार बढ़ती जा रही हैं। हल्द्वानी शहर में अब महिलाएं और युवतियां बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं हैं। पांच दिन में इस तरह के कई मामले सामने आ गए हैं। हालांकि शिकायत पर पुलिस ने इन आरोपियों को पकड़ जरूर लिया, लेकिन अपराधियों में शायद पुलिस की कार्रवाई का खौफ भी नहीं है, क्योंकि लगातार हो रही ऐसी घटनाएं इसका सबूत है। तो क्या कहेंगे इन मामलों को लेकर, कमेंट कर कर जरूर बताएं। देखते रहिए NewsJunction24।